दोस्तों, क्या आपके गूगल फोटोज से या फिर आपके गैलरी से आपका photo video डॉक्यूमेंट गलती से आपसे डिलीट हो गया है और आप उसे रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं। आपने बहुत कोशिश कर लिया लेकिन आपका रिकवर नहीं हो रहा, वापस नहीं आ रहा है। यहाँ पर मैं जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा इसकी माध्यम से आप 101% आप जो है रिकवर कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। अगर आप भी गूगल फोटोज या फिर गैलरी से डिलीट हुए photo video को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं बिल्कुल ही आसान टिप्स एंड ट्रिक्स के द्वारा, तो फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपके गैलरी से कोई photo video डॉक्यूमेंट आपका डिलीट हो चुका है उसे आप गैलरी से भी रिकवर कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। गैलरी से रिकवर करने के लिए आपको गैलरी पे सबसे पहले क्लिक कर लीजिए। आपका फोटोज में होगा तो एल्बम पे क्लिक कर लीजिए। उसका आपको यहाँ पे सबसे नीचे चले जाएंगे तो आपको दिखाई देगा डिलीटेड आइटम्स दिखाई देगा। आपको इसी डिलीटेड आइटम्स पे क्लिक कर लीजिए। आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको photo video डॉक्यूमेंट जो कुछ भी गैलरी से डिलीट हुआ है सब के सब आपका दिखाई देगा। जिस तरीके से हमारा 3 फोटो दिखाई दे रहा है। रिकवर करने के लिए, वापस लाने के लिए आपको करना क्या होगा, इसी फोटो इसी वीडियो को उंगली से थोड़ी दबा के रखिए। उसके बाद इस तरीके से सेलेक्ट हो जाएगा। नीचे देखेंगे तो आपको रिस्टोर का ऑप्शन दिया होगा। आप रिस्टोर पे जैसे क्लिक कर देंगे तो आपका ये फोटो जो है रिस्टोर होकर के फिर आपके गैलरी में वापस आ जाएगा। लेकिन भाई अगर आपका photo video डॉक्यूमेंट यहाँ से भी डिलीट हो चुका है, आपके photo video डॉक्यूमेंट जो गूगल फोटोज में 100% मिल जाएगा। आपको यहाँ से बैक हो जाना है, गूगल फोटोज ऐप पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ध्यान से वो फोटो वीडियो ढूंढ लीजिए, आपको दिखाई देगा 100% का आपका जो भी photo video delete हुआ है गैलरी से वो आपका यहाँ से मिल जाएगा। अगर आपने बैकअप ऑन किया होगा गूगल फोटोज का, अगर आपने गूगल फोटोज का बैकअप ऑन नहीं किया, चालू नहीं किया है, तब आपका वो photo video डॉक्यूमेंट जो गैलरी से डिलीट हुआ है यहाँ पे नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हैं इन फ्यूचर भविष्य में हमारे गैलरी से कोई photo video डॉक्यूमेंट डिलीट हो जाए और गूगल फोटोज से मिल जाए, रिस्टोर कर लें, आपको यहाँ पे बैकअप चालू करना होगा। बैकअप चालू करने के लिए आपको राइट साइड में जो दिखाई प्रोफाइल फोटो लगा होगा, आपको इसी पे क्लिक कर लेंगे। उसके आपको दिखाई देगा फोटोज सेटिंग, फोटो सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद बैकअप पे क्लिक कर लेंगे तो हमारा चालू यहाँ पे इसे इस तरीके डिसेबल कर देता, आपको इस तरीके से होगा। आपको इस तरीके से इनेबल कर लीजिएगा। उसके आपके सामने जीमेल अकाउंट दिखाई देगा, अपना जीमेल अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपके फोन में जो है गूगल फोटोज का बैकअप चालू हो जाएगा। अब आपके गैलरी से कोई photo video delete होगा इन फ्यूचर, आपका photo video सब के सब आपके गूगल फोटोज में मिल जाएगा। आप यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। लेकिन भाई अगर आपका कोई photo video डॉक्यूमेंट जो है आपका गैलरी से भी डिलीट हो चुका है और आपके जो गूगल फोटोज है यहाँ से भी डिलीट हो चुका है, नहीं दिखाई दे रहा है, बहुत कोशिश कर लिए, आप ये photo video वापस लाना चाहते हैं, वापस लाने के लिए जो टिप्स एंड ट्रिक्स बता रहा हूँ आपको ध्यान सुनना है। इसके लिए आपको यहाँ से बैक हो जाना होगा। आपको इसके लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करना होगा। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, सर्च बार पे क्लिक कर लेना है। आपको यहाँ पे टाइप कर देना है photo recovery, टाइप करके सर्च कर लीजिएगा।
तो आपके सामने लंबी चौड़ी लिस्ट खुल जाएगा, आपको कोई भी ऐप को ओपन कर सकते हैं। मैं यहाँ बताने वाला हूँ डिस्क टीजर वाले को यहाँ पर मैं क्लिक कर लिया हूँ। आपको ये वाला ऐप भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। जब भी मुझे कोई प्रॉब्लम होता है या फोटो मेरा डिलीट हो जाता है, वीडियो डिलीट हो जाता है, इसी ऐप के सहारे मैं जो रिकवर कर लेता हूँ, वापस ला लेता हूँ। आप भी ये ट्रिक आजमाइए, 100% कर रहा हूँ, आपका जो भी photo video delete हुआ है वो आपका रिकवर हो जाएगा। इस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँ, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कर लेने के बाद आपको ओपन पे क्लिक कर लेना है। ओपन पे पहली बार क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ऊपर देख सकते दिखाई दे सर्च फॉर लॉस्ट फोटो दिखाई दे, उसके बाद दिखाई सर्च फॉर लॉस्ट वीडियो दिखाई दे रहा है। आपका फोटो डिलीट हुआ है कि वीडियो डिलीट हुआ है, आप चूज कर लीजिए। हमारा फोटो डिलीट हुआ है, इसीलिए मैं यहाँ सर्च फॉर लॉस्ट फोटोज पे क्लिक कर लेता हूँ। आपका जो भी आप क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद आपको दिखाई देगा go to setting, go to setting पे क्लिक कर लीजिए, परमिशन आपको देना होगा। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है allow access to manage all files, जो कि डिसेबल है, इसे आपको अनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। उसके बाद आपके सामने देख सकते हैं रिकवर होना शुरू हो चुका है, स्कैनिंग करना शुरू हो चुका है। आपको यहाँ पे वो भी फोटो दिखाई देगा जो कि प्रेजेंट टाइम वर्तमान समय में गैलरी में है, आपके गूगल फोटोज में, वो सभी फोटो दिखाई देगा। और आपको बीच बीच में वो फोटो दिखाई देंगे जो आपके गैलरी से गूगल फोटोज से डिलीट हो गए हैं, वो भी फोटो दिखाई देंगे। आपको यहाँ पे ध्यान से ढूंढिएगा, आपको 100% कराव मिल जाएगा, रिकवर हो जाएगा। अब जैसे मैं यहाँ पे इस तरीके से मैं यहाँ पे ऊपर नीचे करना शुरू कर देख सकते हैं हमारे गैलरी में भी ये फोटो है और यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। बीच बीच में ढूंढेंगे तो आपको वो फोटो मिल जाएगा जो फोटो आपकी गैलरी से गूगल फोटो से डिलीट हुआ है। इस तरीके से आप ढूंढ लीजिए, आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा इतना रिकवर कर दिया। देख सकते हैं लिखा है disk digger had found 2288 recovery file. मेरा 2288 जो फाइल है वो रिकवर कर दिया, स्कैन कर दिया है। आपका जो भी रिकवर कर देगा आपको इस तरीके दिखाई देगा। आप यहाँ पे ढूंढ लीजिएगा, 100% कर रहा हूं, आपका जो भी फोटो वीडियो डिलीट हुआ है वो आपका रिकवर हो जाएगा, वापस आ जाएगा। अगर आपका फोटो मिल जाता है, जो फोटो आपका डिलीट हुआ है उससे आप रिकवर करना चाहते हैं, जैसे आपको ये फोटो मैं रिकवर करना चाहता हूँ, आप इस फोटो पे देख सकते थ्री डॉट दिखाई दे, थ्री डॉट पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको दिखाई दे सेव this file locality, आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। उसके आपके सामने इस तरीके से खुल के आ जाएगा। कैमरा में अगर सेव करना चाहे कैमरा में सेव कर सकते हैं। अगर आप दूसरे जगह सेव करना दूसरे जगह भी सेव कर सकते हैं। यहाँ से बैक हो जाएंगे, आप यहाँ पे चूज कर लीजिए ओपन कैमरा, कैमरा आपका फोल्डर दिखाई देगा। अगर आप कोई नया फोल्डर बनाना चाहे आप यहाँ प्लस दिखाई दे रहा ऊपर, आप यहाँ से नया फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे कैमरा में सेव करना कैमरा पे क्लिक कर लेता हूँ। उसका आपको दिखाई दे रहा है use this folder, use this folder पे क्लिक कर लीजिए, अलाउ पे क्लिक कर लीजिए। उसका सामने कुछ इस तरीके दिखाई देगा, नो thanks पे क्लिक कर लीजिए। आपका ये फोटो जो है कैमरा वाले फोल्डर में जा चुका है, आप वहां पे देख सकते हैं। मैं जैसे यहाँ से बैक होकर मैं गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। गैलरी ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ जो दिखाई दे रहा है कैमरा वाले पोर्शन कहाँ है, कैमरा यहाँ पे है, देख सकते हैं यही फोटो है जो हमारा वहां से डिलीट हो चुका था।
और जिसे हमने रिकवर कर दिया है। इस तरीके से आपका कोई फोटो हो, वीडियो, डॉक्यूमेंट हो जो आपके गैलरी से, गूगल फोटो से डिलीट हो चुका है, उसे आप इस तरीके से आप रिकवर कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.